हेलो गईट आप सभी का दुबारा से गोर्मेंट जोप्स की यूटचापा हर्दिक स्वागत है दोस्तोर मेरे भाई गुरुबैनों आप सभी के लिए हर्याना कोसल रोजगा निगम का माधमाका हो चुका है आप काफी लंबे टाइम से सोच रहे थे हर्याना सरकार हमारा हम परते हैं तो भाई उर्बैनों आपके लिए गुड अपडेट लेकर आया है नोकरी चाहिए तो इस वीडियो को ध्यान से सुनना ध्यान से समझना किस-किस भाई उर्बैनों को आज ओफर लेटर मिल गया है साथ में अगर मेरा भाई उर्बैन कोई भी आज़ा हमारा टेलीक्राम गुरूप भी जॉइन करना चाहरा है तो वीडियो के डिस्काप्शन में हमारा टेलीक्राम गुरूप का लिंक प्रोवाइड कर रखा है जाके हमारा टेलीक्राम गुरूप भी आप जॉइन कर सकते है सारे के सारी नोटिफीकेशन आपको अमारे Telegram गूरूप में समय समय पर देखने को मिलते रहेंगे साथ की साथ आप वीडियो को लाइक निकरते हो यह आपको वीडियो अच्छी लग रही है क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे बहुती मोटीस मिलता है वीडियो लाइक करने का कोई भी पैसा नहीं लगता है ज्यादा ज्यादा संक्या में जितना हो सके सभी वीडियो को लाइक करें चैने को सब्सक्राइब करें आईए माँ आपको ओविशल अपडेट दिखाता हूँ आपके ओफर लेटर का कौनचे विवाग के ओफर लेटर अभी जारी कर दिये गए है हरियाना कोसल रोजगा निगम में किस-किस को रोजगार मिल गया है पूरा आपको डिटेल्स जानकारी दूँगा वीडियो पर केंटिन्यू बने रहे सभी मेरे भाई और मैंनों को बिलकुल साब-साब दिखरा होगा हरियाना कोसल रोजगा निगम की ओफिशल वेबसाइट के सामने डेपलोब्मेंट ओफर लेटर यहाँ पर स्केनर होता है आप सभी को पता है वो मैंने बलर कर दिया नाम बगेरा यह सारी उसकी डिटेल्स यह दोबाई का तो वो मैंने सारा बलर कर दिया परन्तु इसमें डेट आपको दिखाऊंगा इसमें पूरा डिटेल्स तोड़ा जूम कर देता हूँ एक एक पैंट आपको समझ में आना चीए किस परकार से बच्चों के साथ में दोखा हो रहा है या सही काम हो रहा है वो आप इस वीडियो के कॉमंट बूक्स में जवाद देना किस कुसको ओफर लेटर मिला है किसको नहीं मिला किसने फोरं लंबे टायमसे हाँ वेड कर रहे हैं फिर भी आपको ओफर लेटर नहीं मिल पा रहे हैं 12 जून को कल के दिन आपको ओफर लेटर मिले हैं ये मैं आपको बताना चाहूँगा सब्जेक्ट में क्या लिखा गया है डेप्लोइमेंट ओफर लेटर बीरिंग इन दा मैंपाउर के यूज़ में यह लिया जा रहा है जिसके अंदर किसके लिए आपको उफर लेटर लिखा गया है इसे साब साब एक वो सारे भाई गुर्बेन पढ़ना यहां से क्या लिखा गया है इन ओल्डिरेस ओप देप्लोइमेंट कोंट्रेक्ले परसन पोलिशी 2022 केता है आपको बताना चाहूँगा आपकी सेकेंड एस पर एक वाई के जीन जिले से बिलोंग करता था वो आपर जीन डिस्टिक्स से बिला है जीन जिले का यह ओफर लेटर रहने वाला है बाई उर्भैनो अगर आप भी जीन जिले से बिलोंग करते हैं परन्तु आपका एक जवाब रहता है आप सबी एक ही सवाल करते हैं बार-बार कोमेंट वोक्स में भी और टेलीग्राम गुरूब में भी कि सर जब हरियाना कोसल रोजगरिंगम में कंडक्टरी के फोरम भरवाई नहीं गए हैं तो उफ़लेटर कैसे मिल रहे हैं आपका जवाब सबसे पहले तो यह आता है यह साही बात है कि आपको भी इस यह जवाब करने का पूरा हक है अगर आप इंडिया में बिलोंग करते हैं तो यह कोशन मारक आपके कोशन पर भी लगता है परें तो उसका जवाब आज इस वीडियो में हम देख कर जाएंगे क्योंकि बाई उर्बैनो यह एक अपडेट मिला है स्टिक जानकारी मिली है हमने भी जानकारी प्राप्त की है जो हड़ताल के समय में जो आपको पता है कि करोना से पहले हड़ताल हुई थी जो कंडेक्ट्री के काम में आई थे सुनने में आ रहा है उनको ओफ़लेटर दिये जा रहे है परें तो हभी तक हर्याना कोसल रोजगनिगम में किसी भी परकार की कंडेक्ट्री के फोरम नहीं निकले है हभी तक कोई भी फोरम अप्लाई नहीं करवाई गया प्रेंतु जो Conductory के license आपको मिले है जो आपको ओफलेटर दिये जारे है Conductory के जो हरताल के समय में Conductory का काम किये थे उन दो Candidator को दुआरा Contact Base पर रखा जा रहा है और जो फोरम परते हैं जो भी आप हर्याणा को सलोजगनिकम में फोरम परते हैं अगर आपके पास में Conductory का license है तो वो भी आप लगाया गरो एजुकेशन क्वालिफिकेशन में जहां पर जो डिटेल्स मांगता है पूरी डिटेल्स फिल कर दिया गरो किस टाइम कब आपका लग साथ दे जाई यह आपको भी नहीं पता है किसी भी कंडिडेट को नहीं पता होता है क्योंकि आपने देखा होगा हवी तक कंडेक्टरी का कोई भी फोरम नहीं पर रहा है और ग्यारा सो कुछ पोस्टों के उपर हर याना में Conductory और ड्राइवर की बरती आने वाली है जिसके अंदर आप भी फोरम बरने वाले थे परंतु उससे पहले ही नहीं नहीं अ कि कोई स्टूडेंट अगर अपलाई करना चाहरा है तो कर सकता है मातर आप दो या तीन दिन का समय भी दे देते तो आपके नामचारे का सारा सिस्टम बन जाता परंतु ये बच्चों के साथ में दोखा हो रहा है इसके साथ में Government Jobs की सारी फैमिली आपके साथ में बाई पहली वारा अभी तक हमेरे युटिजा को सस्काइब नहीं कर रखा तो युटिजा को सस्काइब कर लेना बलाएकन को प्रेस कर लेना आने वाले हाट नोटिफिकेशन हर अपडेट आप तक पहुंचती रहेगी एक चीज़ और बता कर जाओंगा इस वीडियो में भाई ग बिलोंग करते हैं बैंक के अंदर सीधी डिसी रेट जोब आई है कौन्जे बैंक में आई है मैं अगली वीडियो में पूरा डिटेज जानकारी दूँगा अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सस्काइब कर लेना और आने वाले हर डिसी रेट जोब के अप करईफिकेशन हर आप तक पहुंचेंगे एक-कक पॉइंट की जानकारी मिलेगी हर वर्बर्ति का परने का अपडेट बता चलेगा अब हम बात करेंगेragt का लेकर हभी तक कोई भी PN के उफलाइटर जारी नहीं हुए नहीं तो कोई भी MTS भरती के जारी हुए MTS का ये मतलब मत सोच ले ना मल्टी टास्किन ट्रांस्पोर्ट परसनल वाला इसमें अगर आप अपलाई कर रहे हैं MTS का अलग सिस्टम है जो मैं आप समझाना चाहरा हूँ जो मल्टे जो स्किल्स ट्रांस्पोर्ट वगरा होता है आप सभी को बता है टास्किंग वगरा उसकी मैं बात करने वाला हूँ MTS के अभी तक कोई भी ओफलाइटर जारी नहीं है PN वालों के नहीं हुए है कुक के नहीं हुए है काफी बोस्टे हैसी है जो पैंडिंग में रखी गई है कम से कम पांच महिने से उपर आप सभी वेट कर रहे है परंदू इसके लिए भी आने वाले हर नोटफिकेस न आपको सबसे पहले जानकारी देखके जाएंगे कोई भी लगी तो वीडियो को लाइक करते जरूर जाना क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे बहुत इमटी से मिलता है तो वीडियो को लाइक जरू करें वीडियो को लाइक करने के बाद चानले को सब्सक्काइब करें ना दोस्तों मिलता हो नेक्स टुडियो में थैंक्यू जबार्ट